नमस्कार दोस्तों, sale is equal to 80% mindset and 20% skills, ऐसा कहा जाता है। ये 20% स्किल्स तो हमें सीखने पड़ेंगे, मगर 80% माइंडसेट बनाना ये अपना खुद का काम है। एक एडवाइज़र का स्किल इसी में होता है कि वो कितनी सिंपल और सरल भाषा में prospect के पास ओपनिंग करता है। कोई भी ओपनिंग जितनी आसानी से prospect के समझ में आ जाए, उतना ही क्लोजिंग आसान बनता है। आइए जानते हैं ऐसे ही एक सरल और सिंपल ओपनिंग के बारे में हमारे आज के वीडियो में, जिसका टॉपिक है importance of financial dams in a life. Hello friends, मैं Milind Walawalkar, development officer and SBA from MDO two, आप सभी लोगों का आज के हमारे इस नए वीडियो में स्वागत करता हूं। सोचिए कि अगर हम हमारे सेल्फ इंट्रोडक्शन के बाद कुछ इस तरह से शुरुआत करें तो, सर बारिश सिर्फ चार महीने होती है, मगर पानी तो हमें बारह महीने लगता है, ट्वेंटी फोर बाई सेवन। अगर हम पानी को बचा के नहीं रखेंगे तो वो पानी अपना रास्ता खुद तय करेगा, बह जाएगा, वेस्ट हो जाएगा। और एक बार अगर पानी बह जाए तो ज़रूरत के वक्त हम उसे फिर समेट नहीं पाएंगे। इसीलिए जगह-जगह डैम बनाए जाते हैं ताकि ज़रूरत पड़ने पर हम उसका इस्तेमाल कर सके। सर, पैसा भी पानी की तरह होता है। मैं कई सारे लोगों को मिलता हूं तो कई सारे लोग यही कहते हैं कि हम पैसा तो काफ़ी कमाते हैं, मगर पता ही नहीं चलता जाता कहाँ है। पैसा भी बहते पानी की तरह होता है। अगर हम उसे सही दिशा नहीं दे तो पैसा भी पानी की तरह अपनी राह खुद चुन लेता है। और इसीलिए सर, हमारे परिवार के गोल्स पूरे करने के लिए हर परिवार को Financial Dams बनाना बहुत ज़रूरी है। उदाहरण के तौर पे एक डैम हमें बनाना चाहिए हमारे बच्चों की उच्च शिक्षा के लिए, दूसरा डैम हमें बनाना चाहिए हमारे बच्चों की मैरिज प्रोविजन के लिए, शादी ब्याह के लिए, तीसरा डैम हम बना सकते हैं हमारे परिवार का फाइनेंशियल सिक्योरिटी के लिए, चौथा डैम हम बना सकते हैं हमारे परिवार के लिए एक वेल्थ क्रिएशन के लिए, और एक पांचवा डैम भी बना सकते हैं जो होगा हमारे पेंशन प्रोविजन के लिए। सर, इसमें से कम से कम तीन डैम हर परिवार को बना ही लेने चाहिए। सर, उदाहरण के तौर पे जैसे आपकी उम्र आज तीस साल है और बच्चे की उम्र ज़ीरो है, तो आपको तीन डैम्स बनाना ज़रूरी है। पंद्रह साल के बाद जब आपका बच्चा हायर एजुकेशन के लिए जाएगा, उसके लिए आपको एक एजुकेशनल डैम बनाना चाहिए। पच्चीस उम्र के बाद उसकी कभी भी शादी हो सकती है, इसके लिए दूसरा मैरिज के लिए डैम बनाना चाहिए। और तीसरा डैम होगा आपके ओल्ड एज प्रोविजन के लिए, माने पेंशन के लिए। और इसलिए अगर आप सौ रुपया बचाना चाहते हैं तो उसमें से पचास प्रतिशत आपको बच्चे के एजुकेशन के लिए देना है, एजुकेशनल डैम के लिए। तीस प्रतिशत आपको उसके मैरिज प्रोविजन के लिए रखना है और बीस प्रतिशत आपके ओल्ड एज प्रोविजन के लिए आपको सेव करना पड़ेगा। सर, ये तीनों फैमिली गोल्स सर्टन है और हर परिवार को इसका दायित्व निभाना होगा, इसीलिए सर्टन गोल्स के लिए सर्टन इन्वेस्टमेंट होना ज़रूरी है। और एक बात सर, ये इंपॉर्टेंट नहीं आप कितना पैसा कमाते हैं, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप उसमें से कितना जमाते हैं, मतलब इकट्ठा करते हैं। सर, क्या आप जानते थे इस कंसेप्ट के बारे में? मेरे काफ़ी सारे क्लाइंट्स ने इसका फ़ायदा लिया है। तो सर, इसमें से कौन सा डैम आप सबसे पहले बनाना पसंद करेंगे? सर, मैं समझ सकता हूं कि सारे डैम्स इकट्ठा बनाते समय थोड़ी तकलीफ हो सकती है, मगर कल काफ़ी सिक्योर्ड हो सकता है। मगर अगर आज हमने ये तकलीफ नहीं ली तो कल ज़्यादा तकलीफ हो सकती है। सर, परिवार आपका है, ज़रूरतें आपके परिवार की है और प्रोविज़न भी आप ही को करनी पड़ेगी। हमारे सगे सोयरे चाहते हुए भी हमारी मदद नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनका अपना परिवार होगा, उनके परिवार की प्रोविजंस होगी। सर, अगर ये सारी प्रोविजंस आप इकट्ठा नहीं शुरू कर सकते तो एक और तरीका है कि स्टेप अप इन्वेस्टमेंट। मैंने खुद जब अपने परिवार के लिए सारी प्रोविजंस करना चाहा तो मुझे भी काफ़ी टेंशन हुआ था, मगर फिर मैंने स्टेप अप मेथड अपनाई और ये सारी प्रोविजंस आस्ते आस्ते कुछ सालों में कंप्लीट कर ली। हमने सबसे पहले अपने बच्चों की एजुकेशन की प्रोविज़न की एक एजुकेशनल डैम बना के, फिर अगले साल बच्चों के मैरिज के लिए एक और डैम बनाया और उसमें प्रोविज़न करना शुरू किया। उसके अगले साल हमने अपनी पेंशन प्रोविज़न की और उसके बाद हमने वेल्थ क्रिएशन के लिए एक डैम बना लिया। मैंने काफ़ी सारे लोगों को कुछ इसी तरह उनकी सारी ज़रूरतें पूरी करने में मदद की है और आज वे सारे काफ़ी खुश हैं और एक सुकून की ज़िंदगी गुजार रहे हैं और उनके जीवन में फाइनेंशियल प्रोविज़न को लेकर कोई कन्फ्यूजन नहीं है। दोस्तों, अगर एक एडवाइज़र कुछ इस तरीके से prospect को समझाए, ओपनिंग करे, तो उसको समझना बहुत आसान हो सकता है। जितना आसानी से सरल और सिंपल भाषा में हम ये कंसेप्ट prospect के दिल में उतारेंगे, उतना ही क्लोजिंग आसान हो जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए इतना ही। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए कंसेप्ट के साथ।